सलाम, नमस्कार और साश्रीकाल मैं दॉक्टर हरपीद बजाज जो की एंडोक्रिनोलोजी का स्पेशलिस्ट हूँ और स्टॉप डाइबीडीस फांडेशन का फांडिंग चेर्मेन हूँ एक और यॉर हेल्थ शो लेकर आँ आँ आपके लिए जिसमें हम बात करेंगे डॉक्टर समीना उदीन से डॉक्टर समीना उदीन जो की यहां नौर्थ बे में उन्हों ने जर्म लिया उनके पाकिसान से आये थे और उसके बाद उन्होंने पढ़ाई करी इतनी पढ़ाई करी कि हर एक जो भी उनिवर्सिटी है अपने ओंटेरियो की उन्होंने हर जगा जाके अपनी specialization के बाद super specialization प्राप्त करी शुरुवात की उन्होंने Queen's University से उसके बाद London में फिर McMaster में और University of Toronto में उन्होंने super specialization हासिल करी अभी डॉक्टर उदीन यहां पे Trillium Health Partners में जो thoracic oncology division है उनकी head है उनकी करता धरता है उसके साथ साथ उन्होंने बहुत सारी teaching करते हैं अलग-अलग university के students और fellows उनके पास आखे पढ़ते हैं and welcome to the show Dr. Uddeen आपने बहुत बढ़िया इतने साल लगा कि कितने साल लगे आपको इसे सब करने में बात नहीं करना चाहती है फ्रीट लेकिन बहुत साल लगे हैं पंदरा साल तो लगे होंगे high school से निकने में तो इतने universities के जाने के बाद तो अभी Trillium Health Partners में आगे हूं तरासिक surgery करने के लिए जी तो पंदरा साल लगे और कई बरी हम डॉक्तर्स क्लिनिक में इतने बिजी होते हैं की patients के जो सवाल होते हैं या फिर लोगों के सवाल होते हैं कई बरी आंसर नहीं कर पाते हैं तो मैं बहुत बहुत थैंक यू करना चाहूंगा आपका कि आप इस प्रोग्राम में आए और लोगों का सवाल जो है और लोगों की जो इस बात पर जो चर्चा होएगी वह आप clarify करेंगी तो thank you so much for doing that. You're welcome. I think it's very important जो हमारे लोग हैं वो सुनने आजाएं चैनल Y में देके हम बात कर सकें स्मोकिंग के बारे में और कैंसर के बारे में क्यूंके हम लोगों के अंदर ये बहुत होता है तो थोरासिक सुर्जरी जो डिविजिन है आपका वो लोकेटिट वैली हॉस्पितल में है और किस-किस जोग्रफी किस-किस एरिया को कवर करता है ये डिविजिन? मैं जादतार करड़िट वैली में काम करती हूं लेकिन जो हमारा थोरासिक सुर्जरी डिपार्प्मेंट है ये रिजिनल प्रोग्रम है तो हम कवर करते हैं ओक विल, जोर्ज्टावन, मिल्टन, एटोबिको, मिसिसागा और एक और डिपार्मेंट भी है ब्रैंटन में तो जो विल्यम उसलर का देपार्मेंट है वो औरंज विल, ब्रैंटन ये पूरी रिजिन को हम कवर करते हैं तो आप काफी बिजी होते होंगे जब इतने सारे इतना बड़ा जोग्रफी आप कवर करते हैं इसमें तो हम Smoking related जो Cancers है उसकी बात करना चाहेंगे So what are some of the Cancers जिससे आप डिएल करते हैं वो कौन कौन से Cancer हैं? So mainly, jo Mac Cancer के साथ डिल करते हैं वो है Lung Cancer or Esophageal Cancer और हमको पता है के Lung Cancer, 80% of Lung Cancers are due to Smoking About 15-20% are happen in non-smokers लिकिन जादा तर जो lung cancer होती है वे smokers के अंदर होती है अलब 80% जो है smoking की ही देन है और जो 15-20% जो smoking related या primary smoking related नहीं भी होती है उसमें से भी कुछ part में भी secondhand smoking से related हो सकता है जबूर secondhand smoke या occupational exposures जो काम में होती है घर में भी environmental exposures हो सकते है लिकिन कभी smoking sorry जो lung cancer say there are some that are related to not smoking at all और वो जो होती है वो जादा दार और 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 जादा है और तो डॉक्टर अदीन आए हुए है अगर आपका कोई भी सवाल है smoking से related, cigarette से related या फेर lung cancer या इसोफेजिल cancer जो की खाने की जो नली होती है जो पेट तक जाती है उसका कैंसर तो आप फोन करके अपना सवाल जरूर पूछ सकते हैं आप फोन नंबर देख सकते हैं टेलिविजन स्क्रीन पे अपने तो डॉक्टर उदीन आगे बात करेंगे कि मेभी 1925 तक जब सिगरेट शुरू ही बिकना शुरू ही तब तक लंग कैंसर के रेट बहुत कम होते थे और उसके बाद मेभी 1950-1960 तक लंग कैंसर के रेट एकदम से शूट अप करना शुरू हो गए तब हम पता लगा कि सिगरेट से ही ये लंग कैंसर हो रहे है तो इतना time lag जो है उसमें लगा smoking related cancers होने में तो क्या ऐसा अभी में माना जाता है कि इतना time lag होता है तो smoking causes at least 30% of all cancers अभी जो हम ने बात की ती एदा इस that lung cancer is happening in about 80% of people who smoke that it will cause 80% of lung cancers but smoking causes so many other cancers, colon cancer, breast cancer, so breast cancer, colon cancer, pancreatic cancer, so smoking is probably the number one cause of most cancers so by quitting smoking we can reduce our risk of all cancers by so much smoking में क्याद क्याक्या क्याक्या क्यों होते हैं क्यों इतने सारे cancer जो है पैदा होते हैं smoking के साथ उसमें हजारों की मात्रह में chemical होते हैं तो उसकी वज़े से यह सब cancer पैदा होते हैं absolutely, so in cigarettes there are thousands of chemicals we know that there are many carcinogens जो chemicals होती हैं जो cancer को cause करती हैं तो वो chemicals जो होती हैं वो सारे cigarettes में अंदर हैं तो जो nicotin होता है वो cigarettes में companies जानभूज के डालती है तो वो क्यों डालती है? Because it's addictive. यह जो smoking है, it's the number one addiction. जैसे और भी addictions होती हैं तो लेकिन यह है एक addiction जो हम बात नहीं करते हैं government की support होती है जैसे alcohol की होती है but smoking it's available at your convenience store, at the corner store. हमको पता है को सारे pictures जो हैं box के उपर that it causes cancer. लेकिन जो addiction बन जाती है nicotine के साथ वो बहुत you know difficult होती है उसको चरवाने के लिए. तो एक तरह से cigarette companies जो है nicotine add करके addict करती है लोगों को और क्योंकि पहले तो 1950-60 तक तो लोगों को पता भी नहीं था कि इससे इतने सारे cancer होते हैं तो बहुत लोग इसका शिकार हुए. But even उसके बाद जब पता भी है की cancers होते हैं, cigarette से होते हैं, एक तो nicotine की बात है, एक तो addiction की बात है, दूसरी ये बात है की इतनी available हैं cigarettes हर जगा क्योंकि government एक तरह से उनका finance जो है उस तरह से चलता है की they get a percentage out of every cigarette that is sold. Absolutely, absolutely. So it's very hard to fight big smoke or big tobacco because there's so much support financially for these companies to continue to exist. I think overall we can say though that smoking rates are decreasing and with reducing smoking in public places, the secondhand exposures are also decreasing. So we're actually seeing that the incidence of lung cancer in men, for example, is coming down. But the incidence of lung cancer in women is going up. क्यूंकि जो औरतों में पीक ता smoking का वो, it happened later. तो अब जो हम देखने हैं जादातार औरतों में देखने हैं के लंग cancer बातार जाड़ा है. तो पहले cigarette related cancer होते हैं वो मर्दों में जादा पाय जाते हैं. अभी भी मर्दों में हैं. लेकिन मर्दों में जो rates है वो कम हो रहे हैं. क्यूंकि उनके smoking rates कम हो गए हैं. तो direct correlation है कि cigarette शुरू हुई तो lung cancer शुरू हुआ और जब rates कम हो रहे हैं, at least western world में कम हो रहे हैं. मेभी Asia और Africa में बढ़ रहे हैं. तो वहाँ पे cancer होने का और ज्यादा chances बढ़ रहे हैं. पर विमेन में और तो में अभी भी cancer rates बढ़ रहे हैं. क्यूंकि उनकी जो peak थी, जो cigarette जब ज़्यादा पीते हैं तो लेट शुरू हुई तो लेट शुरू ही तो लेट शुरू हुई नशुरू है. नशुरूु के ज़्यादा को बढ़ रहे हैं और ज़्यादा सर्थाजशन प्रोग्रम लेटव क्राओंच। श्तो द्यादा रहे हैं. उनकेश ग्रेड़ सकता है नहीं क्अच्छ निया जार। टो नशुरू एलुटरू या ने पर बढ़ जादा प्रदू तो इन में से प्रोडक्ट्स जो है यह किसी स्पेशल क्लिनिक में जाके लिये जाते हैं या ओर-the-counter मिलते हैं तो इसे यह सब प्रोडक्स मिलते हैं आपने बताया की एक तो निकटिन होगे फिर उसके बाद में बताया की कुछ गोलियां भी हैं कुछ दौई भी हैं जो ले सकते हैं तो यह प्रिस्क्रिप्शन के साल मिलते हैं कोई स्पेशल क्लिनिक होता है उसके लिए? हम भी हैन वी है निकार है निक ट कन के सकते हैं, स्पनी कि जो लो इस ऑने मिलते हैं, के च। ने बताया हैं के लिए कार रहा हैं की छिए प्रोड़ें हैं मेलते हैं जो बताया की ह। आपना मन बनाना पड़ेगा और आपने अपना मन बना लिया है तो गवर्मन ने इतनी जहरीली एक तरह से यह आदत है आपको पहले अपना मन बनाना पड़ेगा और आपने अपना मन बना लिया है तो गवर्मन ने इतनी सारी सहूलत है इतनी सारी फेसिलिटीज आपको प्रोवाइड करिये आप स्मोकिश्पटर नाउ अपने वेब साइट बता आए तो और कुछ और ओर वेब साइट जो की मिनिश्टी ऑफ हेल्थ चलाते है उसमें कर सकते है या फिर आपने सिर्फ फैमिली रॉक्टर से बात कर सकते है वो भी आपको बता सकते है या फिर हास्पिटल में हर एक कि तर बॉर यह आपने आप कुछ लोग अर्छ और यह में सकता है आपने हर सुपनल कुछ फार्मसे से चीज़ आपे आपने अर्यां वहos्ता dir lesa और्म आधाक करहिए गां आयार जिंल को दो है and engage in various stop-smoking techniques. तो इसमें निकोटिन कुछ प्रोडक्स आते हैं, जो की गम में भी आते हैं, और एक तरह से इन्हेलर, जो की सिगरेट की तरह दिखता है, वैसे भी आते हैं, और कुछ पैच लगाने भी आते हैं, तो इनमें से आप क्या बताना चाहेंगे, और यह सक्सेस्फुल होते हैं के नहीं होते हैं? ज़रूर सक्सेस्फुल तो होते हैं, sometimes you have to try more than once, you have to want to quit smoking, ताके साथे चीजें एफेक्टिव हो सकें, but if you smoke, for example, a pack a day, we can give you the equal dose, and then start to decrease the nicotine, so you slow down the cravings, and cut the addiction slowly, ताके you can stop smoking easily. जी, तो nicotine जो है, वो अडिक्टिव पार्ट है, और जिए ताके लोग अडिक्त हो जाएं, और यह nicotine patch, inhaler या गम जो है, वो सिरफ वो अडिक्टिव पार्ट सप्लाई करते हैं, उसमें हजारो जो जो सिगरेट में होते हैं, वो नहीं होते हैं, तो nicotine जो है, वैसे कोई नुकसान नहीं करता है, और लो कि नीकटिन से cancer फजब भगरा नहीं होते हैं, आए सा मानां? It's another chemical in the cigarette. It's not safe for use on its own. So we don't want to say, use the nicotine, but in the small doses in the patch and inhaler and gum to quit smoking eventually, we accept that you can use it to come off the cigarette. अलब कि कुछ देर के लिए, तीन महने, छे महने के लिए आप निकोटिन के पैच या इन्हेलर यूज कर सकते हैं कुछ तो हैंड-to-mouth habit होती है, तो निकोटिन इन्हेलर जो है मेभी उसमें मदद करता है और यह आप कॉमिनेशन में भी यूज कर से हैंगा, तो पैच लगा सकते हैं और बीच में अगर अगर प्रेविंग होए, बीच में आपका मन करें तो इन्हेलर को उसको पफ कर सकते हैं ता कि वो जो hand-to-mouth habit हो भी आपकी तरह से दीरे दीरे तूटने शरू हो जाएंगा और यह जो गोलिया, दभाईया आपने बताई की अक多 वब्यूतरन और चाम्पक्स यह जो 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 एं प्रेदाइया जो धोगा मिलती है और कवर दूपलिक प्ले पर जो भी आपका जो प्रूदोan होती है भो बी का ऱर सकती हैं there are some public plans that can cover it too this is to talk with your family physician about you need a prescription from the pharmacy alone but these are meant to reduce the cravings of smoking this is the most important thing to want to quit smoking so that we can start all of the programs and have the highest success rate and I would like to say one more thing this is a lot of electric cigarettes today some of these are flavored cigarettes some of these are flavored cigarettes so what do you want to say about that? so these are not supported by the government they are not felt to be safe you can buy them the e-cigarettes but there's no safety guidelines on what they have in them they're not supposed to have nicotine in them but we don't know what they have in it and they are also making some cigarette companies the electric cigarettes are making some cigarette companies that's right so because they know that fewer people are smoking now many of the tobacco companies are turning to e-cigarettes to try and make this their next product and the electric cigarettes are we can say that they can be the same over time but again जैसे cigarettes जब शुरू हुई थी, तो 20 साल बाद पता लगा था कि cancer होते हैं, यह भी electric cigarettes जब शुरू हुई है, तो उससे भी काफी सालों के बाद पता लगेगा, जैसे कि 1960s में हो था, 1960s के जो decade में, कि cigarette companies जब government ने बोला कि आप तो cancer पैदा कर रहे हैं, तो उन्होंने उस टाइम में filter cigarettes निकाली थी, कि filter कर दिया है, तो filter से निकल जाती है, तो smoke नी होती है, इसलिए cancer नी होएंगे, तो हमें बाद में बता लगा कि filter cigarettes से भी same problem हो रही है, तो आपको लगता है कि electric cigarettes से भी ऐसा ही होने की उमीद है? I think it's so new right now that we don't know for sure, लिकन हो सकते, you know, there are always companies that want to make a substandard product for the same price, so we don't know what they're putting in them, बस ये गवर्मेंट की, you know, rule है, or guideline की, we don't know what's happening in these, they're so new, they haven't been studied yet, we don't know who's making them, how they're manufactured, we can't be sure that in every e-cigarette there's complete safety, so they haven't endorsed their use yet. And tobacco saving के और भी तरीके होते हैं, जैसे की शीशा, हुका, यह फे कुछ लोग चबाते हैं तो उनसे भी ऐसे ही cancer पादा होते हैं? Absolutely, तो हमको पता है के जो चुँएं तबाको होते हैं, जैसे कभी को बार पान में भी होता है, that you, there's a higher rate of having head and neck cancers, जैसे मुम में कैंसर हो जाता है, so of the tongue, mouth, cheek, and so these cancers are also very deadly, so even the tobacco that you chew has a risk with it. और शीशा, शीशा भी, yeah, so same तरह से टुबाको जो lung cancer पैदा करता है, cigarettes के तुरू, ऐसे ही शीशा या हुका भी, there is risk, there is risk. तो वही है कि अगर हम देखें तो यह industry जो है, cigarette industry जो है, profits के current आपको मजबूर करती है, एक तरह से कि cigarettes करीदे और कई बारी youngsters के पास जाते हैं, कई बारी अलग-अलग तरह से advertise करते हैं, पहले तो काफी advertisements आती थी, जिसमें कि Hollywood stars, Bollywood stars, सब इसमें include होते थे, कि cigarette smoking जो है, बहुत cool है, और उसके बाद इतने सारे लोगों को जो तकलीफें हुई, उसके बाद काफी लोगों ने समझा कि cigarettes जो है, इतनी हानी का रग है, इतनी dangerous है, इसलिए smoking rates कुछ कम होना शुरू है, तो यह सब आपके हाथ में है, cigarette companies तो अपना profit देखती है, पर आपकी health जो है, आपने खुद देखनी है, इसी तरह से हम जब मुटापे की बात करते हैं, तो food industry जो है, वो आपको sell करना चाहती है, खाना sell करना चाहती है, पर आपके हाथ में हैं, कि आप अपने मूँ में क्या डालते हैं, आप healthy nutritious food डालते हैं, या फिर आप जो fast food, unhealthy food जो है, जाल scientific proven जानकारी है, आपको आपके सामने लाएं, अगर आपको कोई भी सवाल है इस topic पे, तो प्लीज आप फोन करके पूछ सकते हैं, तो Dr. Odeen, आप जब देखते हैं, cancer patient देखते हैं, तो let's say smoking related cancers है, तो ये cancer, जो lung cancers होते हैं, वो तो बहुत जल्दी फैलते हैं, और एक तरह से जब उनका diagnosis होता है, तो लेट स्टेज पे होता है, तो smokers जो होते हैं, जिनको cancer नहीं हुआ है, तो ऐसा कुछ rule है, ऐसे कुछ guidelines है, कि उनको X-ray कराना चाहिए, CT scan करा लेना चाहिए, हर साल, दो साल में कोई नॉडूल या गांट तो नहीं बन रहे हैं, लंग स्के अंदर, Lung cancer kills more people than breast, colon, and prostate combined. In some cases, lung cancer even surpasses heart disease in terms of mortality or killing people. and then जो आदा से जादा लोग होते हैं जो मेरे पास आते हैं लंग कैंसर के साथ they have stage 4 or metastatic disease. उनके लिए कोई क्यूर ने हो सकता or in their life span is usually about one year or less. So, लंग कैंसर लेट डाइगनोसिस होता है और इतना खतरनाक है कि सब breast cancer, आपने बताया, colon cancer, prostate cancer, इन सब को मिला लें तब भी लंग कैंसर से जादा लोग मरते हैं और stage 4 में जादा डाइगनोसिस होता है क्योंकि पहले कोई ऐसे सिंटम नहीं होते है और बहुत जल्दी फैलता है यह जल्दी फैलता है Yes, that's right. So, लंग कैंसर इस डेदली तो यह हम सोचते हैं के government में or Cancer Care Ontario में सोचते हैं के इस के लिए हम क्या करेंगे breast cancer के लिए we have mammograms, cervical cancer के लिए there are pap smears, colon cancer के लिए there is a blood or fecal occult blood testing and colonoscopy, lung cancer के लिए हम क्या करेंगे So, in Ontario, there's starting to be a lung cancer screening program I'm on the expert panel for the CCO Cancer Care Ontario, the Ontario group that is putting this together for the province and there are some guidelines So, जो लोगो तें जो है रिसके, that means older, have a higher rate of smoking in their past maybe have quit within the last 15 years there are specific criteria to fit into this screening program for a CT scan Chest X-ray हम को पता है के जादा तर ये लुग कैंसर को नहीं पिकरती especially in the early stages, stage 1 or stage 2 So, a low-dose CT scan, जादा रादा रादा रादाशन नहीं देगा लेकिन वो सब चीज़ नहीं को देख पी सकेगा अगर ये early-stage cancer है के नहीं So, अब ये गाइलाइन डिवेलप हो रही है Yes, गाइलाइन डिवेलप हो रही है So, this year there will be three pilot programs in the province and soon this will likely be throughout the province but even now if you are afraid that you may have cancer or worried because you have a long history of smoking then you can talk to your family doctor and sometimes get a low-dose CT scan that's your other speciality So, if you are smoking, then stop smoking and if you have cancer screening or lung cancer especially, then you need to talk to your family doctor and this program is going to be more information about this program Let's talk about esophageal cancer That's your other speciality Yes So, isophageal cancer, एक तो आप बतायें दर्शकों को कि क्या esophageal cancer होता है and क्या-क्या risk factors क्या होता है उसका smoking से मेरे खाल से relation इतना नहीं है but आप बतायें कि क्या-क्या relations है Actually है, so esophagus जो है, यह है अमारा food tube बस मूँ से stomach के अंदर वोई जाता है that's its only job to get food from the stomach to the, from the mouth to the stomach बस एक मसल का तूब है, that's it लेकिन उसके अंदर cells बात हैं and वो चेंज भी हो सकते हैं if they're related to smoking also, alcohol use and also acid reflux तो हम देखने हैं आज के esophageal cancer is one of the fastest rising cancers in incidence and probably because in everyone there is heartburn, acid reflux and that esophagus is getting irritated by all of that acidity can be caused by cancer and symptom can also be caused by cancer that's right if acidity is getting a cancer why don't it help from it so what should we do for screening this? so no screening is not for esophageal cancer but everyone has acid reflux to some degree if we have some food then you have a little bit of heartburn that's not cancer but if you find that you cannot swallow like we're eating or something is frozen if it's more and more, if you can't eat it then you definitely need to be examined to rule out esophageal cancer it's still not common it's probably the 8th most common cancer in incidence meaning happening these days but when you have it, it too can be deadly so if there are symptoms of long-standing acid reflux heartburn for 10, 15, 20 years you've tried every medication then you should be evaluated to try and stop the acid reflux because over time the changes can happen yes, so as you've told me that if you've had acid reflux and you've used all kinds of drugs especially if food is stuck then you should have to check it and if you put a camera on it that's right that's right that's right that's right yes so gastroscopy or endoscopy what's happening in the camera we can see in the mouth of esophagus is there anything there? is there cancer there? and I would say everyone who has anything sticking like something you can eat especially solids then you need a gastroscopy I would like to thank you aapne itna keemti wakt apna yaha pe apne apne patients se bhi clinic se bhi hospital se bhi or apne family se apne yaha pe humare saath bitaya darshko ko humare itni achi information di smoking ke baare mein, lung cancer ke baare mein or esophageal cancer ke baare mein bhi so I'm very thankful for this thank you Dr. Uteen thank you so aap this topic pere I'm sure aapne bhoat kuchh jana hoye ga bhoat kuchh samjha hoye ga sabse jadha ضruri baat joe hai ki smoking joe hai wo dangerous hai hum sab jantay hai sab nai photos beaghera dekhi hai per ager aap yaa aapke kooi family members yaa friends smoking kertate hai to unko in sabke baare mein ضruri بتai اور بتai ki smoking chhodna joe hai bhoat ea channel y or your health have a good evening for me for me for me for me for me for me for me